अगर आप चाहते हैं कि मैं जब भी कोई वीडियो अपलोड करूँ और आपको उसके बारे में पता चल जाए तो इस चैनल के बेल आइकन पर क्लिक करिए ताकि आपको नोटिफिकेशंस मिलते रहें।
House of the Dragon episode six हमें पिछले एपिसोड के 10 साल बाद की कहानी दिखाता है। तो रेनेरा, एलिसेंट, लेना और लेनोर अब अलग अलग एक्टर्स प्ले कर रहे हैं। रेनेरा के तीन बच्चे हैं, जकारिस यानी जेस, ल्यूसरस जिसे ल्यूक कहते हैं और अभी अभी पैदा हुआ बच्चा जॉफ्री। इन बच्चों के पिता ऑफिशियली तो लेनोर वेलेरियन हैं, लेकिन असली फादर हैं हावन स्ट्रॉन्ग। रेनेरा का पिछले कई साल से इनके साथ अफेयर चल रहा है। एलिसेंट और किंग वेसेरस के तीन बच्चे हैं, एगॉन, हेलेना और एमंड। डेमन ने अब लैना वेलेरियन से शादी कर ली है और उनकी दो जुड़वा बेटियां हैं जिनका नाम बेलर और रेना है। एपिसोड रेनेरा के डिलीवरी सीन के साथ शुरू होता है और वो काफ़ी हद तक अपनी माँ की तरह दिखती है। उसकी माँ ने एक बार रेनेरा से कहा था कि वो एक दिन किसी बच्चे को जन्म देगी। रेनेरा कभी शादी नहीं करना चाहती थी या बच्चों को पैदा नहीं करना चाहती थी, लेकिन उसे पॉलिटिकल अलायंस के लिए लेनोर से शादी करनी पड़ी। वो एयर टू द थ्रोन यानी सिंहासन की उत्तराधिकारी है। उसे फ्यूचर के लिए अगला उत्तराधिकारी चाहिए, सो वो अपनी जिम्मेदारी निभा रही है। क्वीन एलिसेंट रेनेरा के बच्चे को इसी वक्त देखना चाहती हैं, इसीलिए दर्द और परेशानी के बावजूद रेनेरा चलते हुए पूरे रेड कीप को पार करते हुए एलिसेंट के दरवाजे पर पहुंचती है। रेनेरा का हस्बैंड लेनोर उसके साथ है। उसने उसका हाथ थाम रखा है। लेनोर क्रिस्टन कोल को देखता है। पिछले एपिसोड में यानी 10 साल पहले क्रिस्टन ने लेनोर के बॉयफ्रेंड को मार डाला था, तो इनके बीच जो आंखों आंखों में नफरत का प्रदर्शन हो रहा है उसके पीछे वैलिड रीजंस हैं। खैर, मिलते हैं किंग विसेरस से जो अब बहुत बूढ़े और कमज़ोर हो गए हैं। उनका एक हाथ भी नहीं है। ये किसी कोढ़ जैसी बीमारी की बलि चढ़ चुका है। खैर, इस बच्चे का नाम जॉफ्री इसलिए रखा गया है क्योंकि लेनोर के एक्स बॉयफ्रेंड का नाम जॉफ्री लॉनमाउथ था। किंग अपने नए पोते से मिलकर खुश हैं। विसेरस का कहना है कि जॉफ्री की नाक बिल्कुल अपने पिता जैसी है, जबकि जॉफ्री, जेस और ल्यूक लेनोर की तरह बिल्कुल नहीं दिखते। रेनेरा के बेटों के पास लेनोर जैसे सिल्वर बाल या डार्क स्किन नहीं है और इसीलिए एलिसेंट रेनेरा के बच्चों को देखना चाहती थी, ये जानने के लिए कि क्या ये बच्चा लेनोर जैसा दिखता है या नहीं। क्वीन एलिसेंट लेनोर से कहती हैं, कोशिश करते रहिए, आपको अपने जैसा दिखने वाला मिल जाएगा। ये एक बड़ी बात है क्योंकि इसका मतलब ये हुआ कि ये बच्चे नाजायज़ हैं, इन्हें विरासत में राजगद्दी नहीं मिल सकती। एलिसेंट के बच्चों को अगला वारिस होना चाहिए, ना कि रेनेरा के बच्चों को। बाद में रेनेरा जॉफ्री को अपने असली पिता हार्विन स्ट्रॉन्ग से मिलवाती है। हार्विन अब सिटी वॉच गोल्ड क्लोक्स के कमांडर हैं। ऐसा लगता है कि वो रेनेरा और लेनोर इस सीक्रेट अफेयर के साथ कंफर्टेबल हैं।
जेस और ल्यूक जॉफ्री के पालने में रखने के लिए एक ड्रैगन एग चूज करते हैं ताकि ड्रैगन के अंडे से निकलने पर उसका जॉफ्री के साथ मजबूत बॉन्ड हो। अब चलते हैं ड्रैगन पिट में, जहां एलिसेंट के बेटों एगॉन और एमंट के साथ जेस और ल्यूक अपनी ड्रैगन क्लास के लिए तैयार हैं। वेलेरियन भाषा में कमांड्स देकर जेस अपने ड्रैगन वर्मैक्स को कंट्रोल करना सीख रहा है। वो कहते हैं दोहायरस, जिसका मतलब है सर्व यानी सेवा करना। वलार दोहायरस तो आपने सुना ही होगा, उसका मतलब होता है ऑल मेन मस्ट सर्व। खैर फिर जेस कहता है ड्रकारस यानी ड्रैगन फ्लेम। वो वर्मैक्स को एक बकरी को मारने का आदेश दे रहा है। जेस के ड्रैगन का नाम वर्मैक्स है, ल्यूक के पास है एरिक्स, एगॉन के पास सनफायर है और हेलेना के पास ड्रीम फायर। रेनेरा और लेनोर और बाकी सभी के पास अपने ड्रैगन्स हैं, सिर्फ एमंट के पास कोई ड्रैगन नहीं है। सो इसीलिए बच्चे एमंट का मजाक उड़ाते हैं। वो उसके लिए एक पिग लाते हैं और इसे पिंक ड्रेड कहते हैं, जैसे बेलेरियन को ब्लैक ड्रेड कहा जाता है। एमंट को बहुत बुरा लग रहा है। वो ड्रैगन पिट के अंदर वाले रास्ते में चला जाता है, शायद वो अपने लिए कोई ड्रैगन क्लेम करना चाहता है। अंदर उसका एक ड्रैगन से सामना होता है, लेकिन एमंट डर कर भाग जाता है। हमें पता चलता है कि वो पहले भी ऐसा कर चुका है। दिखाया जाता है एलिसेंट को जो अपनी बेटी को देख रही है। हेलेना थोड़ी अलग है, वो बग्स यानी कीड़े मकोड़े पालती है। हेलेना का नेचर से यानी कुदरत से काफ़ी जुड़ाव है। वो अपने ड्रैगन ड्रीम फायर की सवारी भी कम करती है, बल्कि वो बातें भी अजीबो-गरीब करती है। एलिसेंट अपने बच्चों से परेशान है। वो चाहती है कि उसके बच्चे एम्बिशियस हों, पर वो अपनी दुनिया में मगन हैं। वो विसरस के पास जाती है और पिंक ड्रेड वाले मजाक के लिए जेस और ल्यूक को ब्लेम करती है। क्वीन एलिसेंट किंग वेसरस यानी अपने पति को ये एक्सेप्ट करवाना चाहती है कि रेनेरा के बेटे हार्विन स्ट्रॉन्ग के बेटे हैं, लेनोर के नहीं, क्योंकि उनके बाल काले और स्किन लाइट है। विसरस कहते हैं कि ज़रूरी नहीं जेनेटिक्स हमेशा एक जैसे रिजल्ट्स दें। कभी-कभी सुनहरे बालों वाले लोगों के काले बालों वाले बच्चे होते हैं, लेकिन एलिसेंट अपनी बात पर टिकी रहती है। तो विसरस कहते हैं कि रेनेरा के बच्चे अगर बास्टर्ड्स हैं तो ये किसी के लिए भी अच्छा नहीं होगा, क्योंकि इससे पावर टसल होगा। लोग रेनेरा और जेस के गद्दी के दावे पर सवाल उठाएंगे और एगॉन को वारिस के तौर पर सपोर्ट करेंगे। इससे उनके परिवार में परेशानी खड़ी होगी और लोग एक दूसरे के दुश्मन बन जाएंगे। एलिसेंट गुस्से में है। उसके लिए ये सिर्फ एक राजनीतिक मुद्दा नहीं है, रेनेरा से उसे पर्सनल प्रॉब्लम है।
क्वीन एलिसेंट ने हमेशा नियमों का पालन किया और अपना कर्तव्य निभाया, जबकि रेनेरा ने रूल्स को अपने हिसाब से मोड़ा। एलिसेंट अभी भी इस बात से खफा है कि रेनेरा ने उससे झूठ बोला। उसने अपनी डेटिंग लाइफ की कुछ डिटेल्स छुपाई, जिस झूठ की वजह से एलिसेंट के पिता ऑटो हाई टावर, जो पहले हैंड ऑफ द किंग थे, इनके और किंग के बीच डिसएग्रीमेंट हुआ और उन्हें अपनी पोजीशन छोड़नी पड़ी। अब चलते हैं क्वीन एलिसेंट और किंग विसेरिस की सबसे बड़ी औलाद के पास, जो शायद सबसे निकम्मी है। एगॉन अपने कमरे की खिड़की पर खड़े होकर अश्लीलता की हदें पार कर रहा है और कमरे में एलिसेंट आती है, जो ऑब्वियसली गुस्सा है। वो एगॉन को समझाती है कि उसे अपने छोटे भाई एमेंट का साथ देना चाहिए और अपने कजन्स के साथ ज्यादा दोस्ती यारी नहीं रखनी चाहिए। वो उसे कहती है कि राजगद्दी पर तुम बैठोगे, राजा तुम बनोगे, पर एगॉन को राजा वाजा बनने में ज्यादा दिलचस्पी नहीं है। एलिसेंट उसके मन में रेनेरा के बच्चों के लिए नफरत के बीज बो रही है। लेट्स सी ये कितना काम आता है। अगले सीन में चलते हैं एलिसेंट के सपोर्टर और रेनेरा के दुश्मन सर क्रिस्टन कोल के पास। किसी जमाने में ये रेनेरा के आशिक थे, बट जब रेनेरा ने अपना सब कुछ छोड़कर उनके साथ भागने की बात नहीं मानी तो वो बुरा मान गए। इतना बुरा माने कि आज तक नाराज बैठे हैं। साफ साफ नजर आ जाएगा कि क्रिस्टन हार्विन को ताना मारने का कोई मौका नहीं छोड़ता। किंग विसेरिस के सामने यार्ड में घर के बच्चे तलवारबाजी सीख रहे हैं। राजा को लगता है कि जब उनके और रेनेरा के बच्चे साथ में वक्त बिताएंगे तो उनके बीच का कनेक्शन मजबूत होगा, पर ऐसा नहीं हो रहा। प्रैक्टिस के दौरान क्रिस्टन बच्चों को सीरियसली लड़वाना चाहता है। इसके अलावा क्रिस्टन हार्विन को ये कहकर ताना मारता है कि तुम तो ऐसे बर्ताव कर रहे हो जैसे ये तुम्हारा बेटा है। हार्विन को गुस्सा आ जाता है और वो उस पर अटैक करता है। ऐसा लगता है कि क्रिस्टन का मुंह भले ही टूट गया हो, पर उसकी बात पक्की निकली। वो यही चाहता था, पब्लिकली हार्विन को उकसाना और रेनेरा के बच्चों की पेरेंटेज को लेकर लोगों के मन में सवाल पैदा करना। बाहर हुए झगड़े की खबर रेनेरा तक पहुंचती है। रेड कीप में कई सीक्रेट रास्ते हैं, इन्हीं छिपे हुए रास्तों में से रेनेरा गुजर रही है। उसे सर हार्विन स्ट्रॉन्ग और उनके पिता लाइनल स्ट्रॉन्ग की आवाज़ सुनाई देती है। लाइनल अपने बेटे को समझा रहे हैं कि उसका और रेनेरा का रिश्ता इन दोनों को तो मरवाएगा ही, साथ ही इनके बच्चों की भी जान ले लेगा। लाइनल का कहना है कि लोग बेवकूफ़ नहीं हैं, उन्हें सच्चाई दिखती है, बस राजा ही अपनी बेटी की असलियत से मुंह मोड़ रहा है। लाइनल बातों बातों में कहते हैं कि राजा कभी भी मर सकते हैं और उसके बाद तुम्हें और तुम्हारे नाजायज़ बच्चों को बचाने वाला कोई नहीं होगा। उसे सबके सामने अपने जज्बातों पर काबू रखना चाहिए और प्रिंस जेस के लिए क्रिस्टन कोल से नहीं भिड़ना चाहिए। रेनेरा का हार्विन से सिर्फ एक फिजिकल कनेक्शन नहीं है, वो रेनेरा का सपोर्ट सिस्टम भी है।
लेनोर की ज़िंदगी पार्टीज और बैटल्स के बीच गुजरती है। इस वक्त लेनोर अपने बॉयफ्रेंड कार्ल कोरी के साथ कमरे में एंट्री करता है। वो रेनेरा को कहता है कि स्टेपस्टोन्स पर फिर से जंग छिड़ी हुई है और वो इसमें लड़ना चाहता है। रेनेरा कहती है कि हम दोनों जानते हैं कि हमारा बस एक कन्वीनियंस का रिश्ता है, पर अब सवाल उठ रहे हैं जो हमारे लिए ख़तरनाक साबित हो सकते हैं। हमें थोड़ा संभल कर रहना चाहिए। किसी को भी उनके रिश्ते की असलियत नहीं पता चलनी चाहिए। अगर ऐसा हुआ तो उनका पूरा परिवार ख़त्म हो जाएगा। लेनोर कहता है कि वो एक आज़ाद पंछी है और अपने ड्रैगन के साथ उड़ना चाहता है। जब वो प्यार से नहीं समझता तो रेनेरा उसे अपने साथ किंग्स लैंडिंग में रहने का आदेश देती है। लेनोर मान तो जाता है, पर कह देता है कि एक समझदार इंसान तूफान आने से पहले रास्ता बदल लेता है। मतलब ये कि अगर लोग हमारे रिश्ते और बच्चों की लीगैलिटी पर सवाल उठा रहे हैं तो हमें यहाँ से कहीं दूर चले जाना चाहिए।
अगर आप आंद्रे सपॉफ्स्की की लिखी द विचर सीरीज की किताबें खरीदना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जा सकते हैं। इनफैक्ट अगर आप online shopping के दौरान उस लिंक का इस्तेमाल करेंगे तो उससे Watch Roz को सपोर्ट मिलेगा।
नैरो सी के पार पेंटोस शहर में डेमन टारगेरियन अपनी पत्नी लेना वेलेरियन के साथ रह रहे हैं। लेना अपने ड्रैगन वगार के साथ हवा से बातें कर रही है। ये ड्रैगन एक ज़माने में एगॉन्स कॉन्क्वेस्ट का हिस्सा था। यहाँ ड्रैगन कराक्सिस भी मौजूद है, जिस पर डेमन सवार है। वो यहाँ के अमीर बिजनेसमैन और ख़ास शख्सियतों का दिल बहला रहे हैं। डेमन और लेना पेंटोस के बेहद रईस प्रिंस रेजियो हेराटिस के मेहमान हैं। इनफैक्ट वो पिछले दस साल से उनकी हवेली में गेस्ट के तौर पर रह रहे हैं। उनकी दो बेटियां हैं, बेला और रायना। यहाँ एक दावत चल रही है। ये लोग एगॉन द कॉन्करर की तारीफ के कसीदे पढ़ रहे हैं और उनके नाम पर जाम पी रहे हैं। एगॉन ने एक ज़माने में पेंटोस का साथ दिया था और आज डेमन और उसके ड्रैगन्स पेंटोस के साथ हैं। प्रिंस रेजियो हेराटस हमेशा के लिए अपने दुश्मनों के सामने ताकतवर बनना चाहता है। टायरोश मीर और लीस ने मिलकर खुद को ट्रियार्की का नाम दिया है। डेमन ने ट्रियार्की के लीडर क्रैब फीडर को मार डाला था, लेकिन अब इनका नया लीडर उभर कर सामने आया है और उसने डॉन के कॉरन मार्टेल के साथ मिलकर अलायंस बना लिया है। ऐसे में जाहिर सी बात है, पेंटोस को डर है कि ये नया अलायंस इनके लिए खतरा बन सकता है। वो डेमन के आगे एक ऑफर रखता है। ये पूरा महल और इसके आसपास की ज़मीनें डेमन की हो जाएंगी। यहाँ के लोग उसे हर साल टैक्स भी देंगे। डेमन को बस अपने परिवार के साथ यहाँ रहना है। जब जंग हो तो अपने ड्रैगन्स के साथ लड़ाई में उतरना है। लेना के एक्सप्रेशन से लगेगा कि उसे ये ऑफर कुछ खास पसंद नहीं है। बाद में वो डेमन को अकेले में कहती है, हमें वापस वेस्टरॉस जाना चाहिए, यहाँ मेहमान की ज़िंदगी नहीं जीनी चाहिए। वो अपने बच्चों को ड्रिफ्टमार्क में बड़ा होता देखना चाहती है जैसे वो हुई थी। डेमन को पेंटोस में रहना और अपने ड्रैगन्स की पावर का इस्तेमाल करना गलत नहीं लग रहा। उसके हिसाब से ये एक सीधा ट्रांजैक्शन है जो किंग्स लैंडिंग के पॉलिटिकल पचड़ों से काफ़ी बेहतर है।
इसी बात पर चलते हैं किंग्स लैंडिंग में, जहां पर पॉलिटिकल पचड़े ज़ोरों शोरों से चल रहे हैं। यहाँ पर स्मॉल काउंसिल की मीटिंग हो रही है। पिछले दस साल में स्मॉल काउंसिल में कुछ बदलाव आए हैं, जैसे ग्रैंड मेस्टर मेलोस अब नहीं रहे, उनकी जगह ले ली है ऑरविल ने। लाइनल स्ट्रॉन्ग के हैंड ऑफ द किंग बनने के बाद मास्टर ऑफ लॉज की पोजीशन खाली हो गई थी, जिसे अब जैस्पर वाइल्ड संभालते हैं। वहीं मास्टर ऑफ कॉइन अब भी लेमन बीसबरी हैं। एलिसेंट और रेनेरा का रूल करने का तरीका काफ़ी अलग है। हाउस ब्लैकवुड और हाउस ब्रैकन के बीच बॉर्डर डिस्प्यूट चल रहा है। एलिसेंट चाहती है कि इसका फैसला हाउस टली को करना चाहिए, क्योंकि वो उस एरिया के मुखिया हैं। पर लॉर्ड टली काफ़ी बूढ़े हो गए हैं और बीमार रहते हैं। एलिसेंट कहती है कि उन्हें इस मुद्दे में नहीं पड़ना चाहिए और जब लॉर्ड टली का बेटा अपनी जिम्मेदारी संभालेगा तब वो इस मसले से निपट लेगा। मगर रेनेरा इस बात से सहमत नहीं है। उसका कहना है कि हमें यहाँ से टीम भेजनी चाहिए जो बॉर्डर के पास रह रहे लोगों से मिलकर बेसिकली रिसर्च करके इस मुद्दे को सुलझाना चाहिए। खैर, अब बात होती है स्टेपस्टोन्स की, जहां ट्रियार्की ने चढ़ाई कर दी है। राजा विसरिस इस बात से चढ़ा हुआ है कि उसने सोचा था हाउस मार्टेल से हो रही बातचीत रंग लाएगी, बट यहाँ डिप्लोमेसी काम नहीं आई। डॉन तो ट्रियार्की से जाकर मिल गया है, ये वेस्टरॉस के लिए खतरा है। जैस्पर वाइल्ड का कहना है कि डेमन को king of the narrow sea कहा जाने लगा है, पर क्वीन एलिसेंट मेंशन करती है कि डेमन तो भागा हुआ है, वो कहीं का राजा नहीं है। डेमन ने स्टेपस्टोन्स पर जंग तो जीती, पर उसके बाद वो जगह खाली छोड़ दी गई। रेनेरा के हिसाब से राजा को स्टेपस्टोन्स पर अपने सिपाही तैनात करने चाहिए थे, वहां कब्जा रखना चाहिए था, क्योंकि वो एक इंपॉर्टेंट लोकेशन थी। एलिसेंट का कहना है कि इनके पास इतना बड़ा खजाना नहीं है कि वो ऐसा कर पाते। उनके पास स्टेपस्टोन्स के एरिया को कवर करने के फंड्स नहीं थे। मास्टर ऑफ कॉइन बीसबरी इस बात से इत्तेफाक रखते हैं। रेनेरा का कहना है कि अब जंग में जो खर्च आएगा उससे तो आम लोगों का बड़ा नुकसान होगा। खैर, रेनेरा की अप्रोच बाहर के लोगों के लिए भले ही अग्रेसिव हो, पर एलिसेंट को वो प्यार से डील करना चाहती है। वो कहती है कि मुझे पता है पिछले कुछ वक्त में हमारी फैमिलीज में दूरी आ गई है और मैं इसे ठीक करना चाहती हूँ। वो अपने बेटे जेस का रिश्ता एलिसेंट और विसरिस की बेटी हेलेना से करने की पेशकश करती है। जेस रेनेरा का बड़ा बेटा है, यानी वो राजगद्दी पर बैठने की लाइन में खड़ा है, यानी उसकी बीवी क्वीन बनेगी। वो ये भी कहती है कि जब उसका ड्रैगन सायरैक्स अंडे देगा तो वो उनमें से एक एलिसेंट के छोटे बेटे एमंड को दे देगी। पर एलिसेंट इतना अच्छा ऑफर भी एक्सेप्ट नहीं करती। कहती है सोचूंगी, और रेनेरा को एम्बैरेस करके बिठा देती है।
राजा इस आइडिया से खुश हैं, वो रेनेरा की बात कंसिडर करना चाहते हैं, पर एलिसेंट जीते जी अपनी बेटी की शादी रेनेरा के बेटे से नहीं होने देगी। एलिसेंट जानती है कि जेस बास्टर्ड है और वेस्टरॉस में बास्टर्ड्स को धोखेबाज और ख़राब नेचर वाला माना जाता है। उन्हें नीची नज़रों से तो देखते ही हैं, बट नाजायज़ औलाद यानी बास्टर्ड चाइल्ड को अच्छा इंसान ही नहीं माना जाता। किंग विसरस और क्वीन एलिसेंट के बीच रेनेरा की इंटेंशंस को लेकर कहा सुनी होती है। वो बातें करते करते अंदर कमरे में पहुंचते हैं जहां लायनल स्ट्रॉन्ग उनसे कुछ ज़रूरी बात करना चाहते हैं। लायनल अपनी हैंड ऑफ द किंग की पोजीशन से इस्तीफा देना चाहते हैं। वो कहते हैं कि हाल ही में जो अफवाहें उड़ी हैं उनके चलते वो अपनी जिम्मेदारियां ईमानदारी से नहीं निभा पाएंगे। राजा विसरस जानना चाहते हैं कि वो किन र्यूमर्स की बात कर रहे हैं। वो लायनल पर पूरा भरोसा करते हैं और उन्हें खोना नहीं चाहते। एलिसेंट भी मौके का फायदा उठाकर रेनेरा और हार्विन स्ट्रॉन्ग के अफेयर की खबर सामने लाना चाहती है। वो लायनल को क्लियरली सब बताने के लिए उकसाती है, पर बात नहीं बनती। विसरस का कहना है कि अगर लायनल अपने मुंह से सब साफ-साफ नहीं कह सकते तो उन्हें रिजाइन करने का भी हक नहीं है। फाइनली तय होता है कि हार्विन और लायनल हैरन हॉल जाएंगे। हैरन हॉल हाउस स्ट्रॉन्ग की रियासत है। हार्विन अब सिटी वॉच के कमांडर नहीं हैं, तो लायनल उन्हें अपना बेटा होने के नाते हैरन हॉल का लॉर्ड बनाना चाहते हैं। बेसिकली वो हार्विन को रेनेरा से दूर करना चाहते हैं ताकि उनके अफेयर्स के र्यूमर पर फुल स्टॉप लग सके। मिलते हैं लैरिस स्ट्रॉन्ग से, जो हार्विन स्ट्रॉन्ग के भाई हैं। एलिसेंट और लैरिस के बीच अच्छा तालमेल बन गया है। वो साथ में लंच वगैरह करते हैं। लैरिस क्वीन को कई मुद्दों पर एडवाइस देता है। इन दिनों लैरिस किंग्स लैंडिंग के तहखानों में मुजरिमों को टॉर्चर करने का काम करता है। वो एक इंटेरोगेटर है। लैरिस एलिसेंट के लिए इन्फॉर्मेंट का भी काम करता है। वो लाइनल स्ट्रॉन्ग और वेसरिस के बीच हुई मीटिंग डिस्कस करते हैं। एलिसेंट लैरिस के सामने जाहिर करती है कि अगर उसके पिता Otto Hightower hand of the king होते तो वो उसकी साइड लेते, पर यहाँ उसके साथ कोई नहीं है। वो खुद को किंग्स लैंडिंग में अकेला महसूस करती है। उसे लग रहा है कि रेनेरा सब गलत कर रही है और उसके बच्चे उत्तराधिकारी यानी एयर टू द थ्रोन नहीं होने चाहिए। पर यहाँ राजा विसरस अपनी बेटी की साइड ले रहा है। अगर ऑटो यहाँ होते तो एलिसेंट का पलड़ा भारी होता। बाद में हमें लैरिस को दोबारा दिखाया जाता है। वो तहखाने में जाकर कुछ प्रिजनर्स को हायर करता है। उन्हें मौत की सज़ा सुनाई गई है, लेकिन लैरिस उन्हें बचा लेगा। बस उन्हें अपनी जुबान गंवानी पड़ेगी और लैरिस के लिए इन्फॉर्मेंट यानी मुखबिर बनना पड़ेगा। हार्विन स्ट्रॉन्ग किंग्स लैंडिंग छोड़कर हैरन हॉल जा रहे हैं। जाने से पहले वो रेनेरा और अपने बच्चों को गुड बाय कहते हैं। यहाँ जेस समझदार हो चुका है, वो सच्चाई का अंदाज़ा लगा सकता है। वो अपनी माँ से पूछता है कि क्या वो हार्विन का बेटा है, क्या वो एक बास्टर्ड है? रेनेरा इस बात को ये कहकर टाल देती है कि वो एक टारगेरियन है और बस यही इंपॉर्टेंट है।
पेंटॉस में लाइना लेबर में है और उसकी हालत सही नहीं लग रही। मेस्टर बताते हैं कि वो माँ को नहीं बचा पाएंगे। यहाँ डेमन उसी रास्ते पर खड़ा है जहाँ सालों पहले उसका बड़ा भाई विसरिस था। क्वीन एमा भी चाइल्ड बर्थ के दौरान चल बसी थी और लेना के साथ भी यही होने वाला है। लेकिन लेना ने अपने लिए मौत का तरीका चुन लिया है। वो वगार के सामने चली जाती है और उसे खुद को ड्रैगन फायर से मारने के लिए कहती है। पहले तो वगार ऐसा करने से इनकार कर देता है, लेकिन जब लेना दर्द से कराहती है तो वेगार एक ओबीडियंट पेट की तरह उसकी बात मान लेता है और अपनी राइडर को भस्म कर देता है। डेमन ऐसा होते हुए अपनी आंखों से देखता है। बाद में हमें डेमन को उसकी बेटियों के साथ दिखाया जाता है। वो अकेला है और उसे इन बच्चियों को पालना है। क्या वो अपनी मरी हुई पत्नी की बात सुनेगा और वापस वेस्टरॉस जाएगा? लाइनल और हार्विन अपने घर हैरन हॉल पहुंच गए हैं। इस जगह की हिस्ट्री बहुत दर्दनाक है। इसकी इमारत बनाने के दौरान कई गुलामों की मौत हुई। कहा जाता है कि इसकी नींव में खून भी सना हुआ है। बाद में एगॉन कॉन्क्वेस्ट के दौरान ये कैसल जल गया था। इनफैक्ट जितने भी हाउसेस को ये जगह सौंपी गई उनका हश्र बुरा ही हुआ। खैर, यहाँ भी कुछ बुरा होने वाला है क्योंकि कैसल के बाहर लैरिस के बिना जुबान वाले लोग मौजूद हैं। वो यहाँ आग लगा देते हैं और इस आग में लाइनल और हार्विन की मौत हो जाती है। वहीं किंग्स लैंडिंग में रेनेरा अपने पति से मिलने जाती है। वो कहती है कि हमें यहाँ से चलना चाहिए, ड्रैगन स्टोन पर अपने परिवार के साथ जाकर रहना बेहतर होगा। एक्चुअली हार्विन जा चुका है। रेनेरा को अभी उसके मरने की खबर पता नहीं चली है, पर उसे इतना तो पता है कि क्वीन एलिसेंट सच्चाई सामने लाने की कोशिश करती रहेगी। सो उसने अपने पति की एडवाइस फॉलो की और मुसीबत आने से पहले शहर छोड़ने की ठान ली। वो लेनोर को कहती है कि वो साथ में अपने बॉयफ्रेंड को भी ले चले। मेंशन किया जाता है कि इन्हें लड़ाई के लिए तैयार रहना चाहिए। क्वीन एलिसेंट और उसके बच्चों और heir to the throne Rhaenyra और उसके बच्चों के बीच पावर टसल होगा और वो इसके लिए ड्रैगन स्टोन जाकर तैयारी करना चाहती है। लैरिस स्ट्रॉन्ग एलिसेंट से अकेले मिलने पहुंचते हैं। लाइनल और हार्विन की मौत का जिक्र होता है। क्वीन एलिसेंट को पता चल चुका है कि हैरन हॉल में लैरिस ने ही आग लगवाई है और उसने अपने पिता और भाई को बेझिझक मार डाला। वो इसके लिए एलिसेंट को जिम्मेदार ठहरा रहा है और इस जुर्म में उसे भी शामिल कर रहा है। कहता है कि मैंने तो ये आपके कहने पर ही किया है। आपने ही इशारों इशारों में मुझे कहा था कि अगर आपके पिता ऑटो हाईटावर किसी तरह किंग्स लैंडिंग आ जाएं तो आपका काम बन जाएगा। बस मैंने इसीलिए रास्ता साफ कर दिया। अब आप अपने पिता को यहाँ बुला सकती हैं। बेसिकली लायनल के मरने से हैंड ऑफ द किंग की पोजीशन खाली हो गई है और अब राजा की हालत काफ़ी ख़राब रहती है। उसके कई फैसलों में एलिसेंट का हाथ होता है, तो वो अपने पिता को इस हैंड ऑफ द किंग की पोजीशन दिलवा सकती है।
पर एलिसेंट हैरान परेशान है, वो डर गई है। लैरिस कहता है कि मैंने आपके कहने पर जो किया है उसे याद रखिएगा और वक्त पड़ने पर मुझे इनाम दीजिएगा। इस एपिसोड का अंत लैरिस के प्यार, मोहब्बत और परिवार के ऊपर दिए गए एक ज्ञान से होता है। प्यार, रिश्ते, बच्चे आपकी कमजोरी हैं और इन्हें खुद से दूर रखना चाहिए। लैरिस ने अपने रिश्ते ख़त्म कर दिए हैं और इसी के साथ वो इस शो का लिटिल फिंगर बनकर उभरता है और ख़त्म हो जाता है ये एपिसोड।
एक मिनट एक मिनट, अभी कहाँ जा रहे हैं? अभी इस वीडियो को लाइक करना है, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है और अगर मन में कुछ विचार आए हैं तो वो भी कमेंट के ज़रिए बताने हैं।